आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आपको वाटसप पर कुछ इस तरह से एरर देखने को मिलता है इस अकांट इस अपने वाटसप यूज नहीं कर पा रहे हैं आपको कैसे क्या कुछ करना पड़ेगा उसको अन्बैन करने के लिए उस सेम नंबर से लोगिन करने के लिए कुछ इस तरह से आपको शो कर रहे है तो आपको वाटसप अपना यूज करने तो आपको क्या करना पड़ेगा उसके लिए आपको क्या करना है आपको नॉर्मल वाटसप बैन हो चुका है आपको या तो अपने प्ले स्टोर से वाटसप बिजनेस को इंस्टॉल कर कुलोन बनाने के बाद यहां पर इसको उपन करते हैं तो इसको मैं यहां पर ओपन करने के बाद आप यहां पर और फॉस्थ देखन को बिलते हैं नीचे आपको देखने को मिल रहा है help पर आपको click करना है जैसे आप help पर click करेंगे आपको सबसे नीचे देखने को मिलेगा this doesn't answer my question तो इस पर आपको click करना है click करने के बाद आप directly इस page पर आजाएंगे यहाँ पर आपको एक report लिखनी होगी वह report के आप देख लीजिए कुछ इस तरह से आपको एक report लिखनी है hello whatsapp sport team we told you about whatsapp ban on यहाँ पर date month year यहाँ पर आपको date month year अपना लिखना होगा किस date को जो है आपका ban हुआ था and then उसके बाद आपको क्या करना है यहाँ पर number देखने को मिल रहा है country code के साथ यहाँ पर अपना number डाल देना है उपर फिर आपको I would like to tell you that my whatsapp account is still banned I have read all your tournament condition properly please open my account यह करने के बाद नीचे add screenshot का option देखने को मिल रहा है इस पर क्लिक करके आप जो है वो screenshot अपने add कर सकते हैं then उसके बाद आपको क्या करना है next पर click कर देना है next पर click करने के बाद आप यहाँ पर आपको बहुत सारे questions देखने को मिल देखने को मिलेगा तो यहाँ पर आप हो गए अपनी Gmail पर sorry click कर देते हैं यह लोंग प्रेस हो गया तो फिर से एक बार मैं click कर लेता हूं help पर करके सो अब देख सकते हैं मैं यहाँ पर redirect हो चुका हूं जैसे मैं यहाँ पर redirect होता हूं मेरे जो mobile की सारी information यहाँ पर आ चुकी है आपके mobile की भी information ऐसे ही आपकी mail में आ जाएगी then आपको उपर की तरफ यहाँ पर इसको click करके send कर देना इस report को then 24 hours के अंदर आपका जो WhatsApp नमबर वो unbind कर दिया जाएगा आप इसली जो है उस नमबर से अपना WhatsApp बना सकते हैं कोई problem नहीं होगी ठीक है आपको सिर्फ इतना ही काम करना होगा वह आपको सब को समझ आ चुका है अगर आपको फिर भी कोई problem आती है मुझे comment box ने जरू बताएगा मैं आपके लिए को